ऑलराइट तो गाइस बस अब एक दिन बचा डब्ल्यू का 2024 का पहला और one of the biggest pay per view Royal Rumble होने के लिए। वैसे तो अब एक दिन भी नहीं बचा, बस कुछ ही घंटे बचे हैं, कुछ घंटे बाद हमको Royal Rumble सुबह साढ़े छह बजे से देखने को मिल जाएगा मेन शो। तो फटाफट बिना टाइम वेस्ट किए सीधा पूरे शो की बात कर लेते हैं कि क्या कुछ हमको शो पे देखने को मिलने वाला है, क्या क्या मैचेस डब्ल्यू ने ऑफिशियल किया, क्या सरप्राइज एंट्रेंस होने वाली है या क्या कुछ पूरा शो पे होने वाला है। वैसे डब्ल्यू ने ज्यादा कुछ ऑफिशियल नहीं किया, सिर्फ चार मैचेस रखे हैं और मेरे को याद नहीं है कि डब्ल्यू ने लास्ट टाइम कब Royal Rumble के लिए सिर्फ चार मैचेस ऑफिशियल किए थे। तो अगर ऐसा शो वाइज देखा जाए तो मेरे ख्याल से बहुत ही कम मैचेस डब्ल्यू ने ऑफिशियल किया, बट जो भी अब यही है। तो फटाफट इनकी बातें कर लेते हैं कि कैसे ये मैचेस होने वाले, क्या इनके विनर्स होने वाले मेरे और बैटिंग ऑड्स के अकॉर्डिंग। बस आप लोग अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। सबसे पहले गाइस हम लोग बात कर लेते हैं Logan Paul versus Kevin Owens के मैच के बारे में, जो कि यूनाइटेड स्टेट चैंपियनशिप के लिए होने वाला। और इस मैच की और इस फ्यूड की पूरा सिनेरियो आपको पता है, पूरी स्टोरी आपको पता है कि डब्ल्यू ने एक टूर्नामेंट रखवाया था और उस टूर्नामेंट को जीत के Kevin Owens number one contender बने थे लोगन पॉल को चैलेंज करने के लिए। एंड जब केविन ओवेंस ये टूर्नामेंट जीत गए थे तो लोगन पॉल और केविन ओवेंस की फ्यूड स्टार्ट हो गई थी, जो कि ठीक ठाक डब्ल्यू ने दिखाई है अभी तक हमको। एंड वैसे भी केविन ओवेंस एक ऐसा बंदा है जो फ्यूड में अपना आप ही मजा डाल देता, मतलब चाहे उनके सामने आप कैसा भी रेसलर रख दो, चाहे सामने वाले बंदे में दम भी ना हो, बट केविन ओवेंस खुद से ही उस मैच को, उस फ्यूड को इंटरेस्टिंग बनाई देते हैं। तो सेम वैसे ही देखा जाए तो केविन ओवेंस की तरफ से मेरे को ये फ्यूड ज्यादा इंटरेस्टिंग लग रही है, जिसमें कि केविन ओवेंस फेस सुपरस्टार है और लोगन पॉल जो है वो हील सुपरस्टार है। एंड I am sure ये मैच भी काफी इंटरेस्टिंग होगा, क्योंकि केविन ओवेंस इस मैच में और केविन ओवेंस कैसे मैच डिलीवर करते हैं तो हम सबको पता ही है। तो मैच तो इंटरेस्टिंग पक्का होने वाला। फिलहाल हम लोग इस मैच के विनर की बात कर लेते हैं। तो बैटिंग ऑड्स के अकॉर्डिंग तो इस मैच के जो विनर है वो लोगन पॉल होने वाला है, कि लोगन पॉल अपनी चैंपियनशिप रिटेन कर लेंगे केविन ओवेंस को हरा के। बट मैं अपना ओपिनियन थोड़ा बैटिंग ऑड्स से अलग रखना चाहूंगा और मेरे अकॉर्डिंग इस मैच में जो विक्ट्री है वो केविन ओवेंस लेके जाएंगे और केविन ओवेंस बनेंगे हमारे न्यू यूनाइटेड स्टेट चैंपियन। हालांकि ऑब्वियसली मेरी prediction गलत हो सकती है, क्योंकि जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू लोगन पॉल को बुक कर रही है, जैसे उनका टाइम चल रहा है अभी डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर, तो काफी मुश्किल है कि लोगन पॉल इस मैच में हारेंगे। बट स्टिल मैं अपनी prediction जो है वो केविन ओवेंस के साथ लेके जाना चाहूंगा कि केविन ओवेंस लोगन पॉल को हरा के इस मैच में विक्ट्री ले जाएंगे। बाकी मैच ये कैसा होगा वो तो हमको Royal Rumble के अंदर देखने को मिल जाएगा। I am sure Kevin Owens है तो काफी अच्छा ही होगा। बाकी फिलहाल बैटिंग ऑड्स के अकॉर्डिंग इस मैच में लोगन पॉल जीतने वाले हैं और मेरी prediction के अकॉर्डिंग इस मैच में केविन ओवेंस जीतने वाले हैं। फिलहाल हम लोग चलते हैं गाइस नेक्स्ट मैच की तरफ, जो कि वुमेन्स Royal Rumble match होने वाला, जिसके लिए डब्ल्यू डब्ल्यू ने काफी सारे सरप्राइज एंट्रेंस प्लान कर रखी है, क्योंकि अभी तक डब्ल्यू डब्ल्यू ने सिर्फ चार वुमेन को ऑफिशियल किया है Royal Rumble के वुमेन्स मैच के लिए, जिसमें अभी सिर्फ Nia Jax, Becky Lynch, Bianca Belair और बेली ही ऑफिशियल हुई है। बाकी सारी जो एंट्रेंस है वो डब्ल्यू डब्ल्यू ने अभी तक सरप्राइज रख रखी है। अब देखो वैसे सारी तो सरप्राइज एंट्रेंस नहीं होने वाली है, क्योंकि शोज पर जितनी वुमेन्स हैं बाकी वो भी पार्टिसिपेट करेंगी इस मैच में। पर जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू ने अभी तक सिर्फ चार ही वुमेन्स को इस मैच के लिए ऑफिशियल किया है, तो देखने में ऐसा लगेगा कि बाकी इसके अलावा जितनी भी एंट्रेंस है वो सरप्राइज एंट्रेंस है, क्योंकि किसी को भी नहीं पता इन चारों के अलावा कौन कौन और मैच में होने वाली है। तो जितनी भी इन चारों के अलावा एंट्रेंस होने वाली है वो ऐसे तो देखने में सरप्राइज एंट्रेंस ही लगेंगी, बट अगर सच में हम सरप्राइज एंट्रेंस की बात करें तो कुछ सुपरस्टार्स को लेकर रूमर्स है कि ये लोग एज अ सरप्राइज एंट्रेंस हमको Royal Rumble के मैच में देखने को मिल सकती है, जिसमें सबसे पहला नाम आता है साशा बैंक्स का, जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू से कुछ टाइम पहले चली गई थी। पर रूमर्स के अकॉर्डिंग हो सकता है कि साशा बैंक्स फिर से डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर अपना रिटर्न कर ले और वो पॉसिबली Royal Rumble के अंदर अपना रिटर्न कर सकते हैं, क्योंकि Royal Rumble से बेस्ट मेरे ख्याल से अभी के टाइम में तो जगह है नहीं अगर उनको रिटर्न करना है। एंड इसके अलावा Royal Rumble में रिटर्न के लिए न्योमी का भी नाम सामने निकल के आ रहा है कि न्योमी जो हो सकता है Royal Rumble के अंदर वापस डब्ल्यू को ज्वाइन कर ले, क्योंकि टीएनए से जो उनका था वो तो खत्म हो चुका टीएनए से वो गुड बाय कर चुकी है। एंड ऐसे काफी स्ट्रॉन्ग रूमर्स है कि न्योमी जो है हमको वापस से डब्ल्यू के अंदर देखने को मिल सकती है Royal Rumble के अंदर। फिर इसके अलावा लिव मॉर्गन का नाम है, जेड कारगिल का नाम है और कुछ एक सुपरस्टार का और नाम है। एंड सबसे बड़ा इसमें जो नाम है वुमेन्स Royal Rumble के मैच के लिए वो है एजे ली का, क्योंकि जब से CM Punk डब्ल्यू के अंदर वापस आया तब से ऐसे रूमर्स आ रहे हैं कि हो सकता है हमको एजे ली भी डब्ल्यू के अंदर वापस देखने को मिल जाए और ऐसे में एजे ली अपना डब्ल्यू के अंदर रिटर्न करती है तो मेरे ख्याल से Royal Rumble से बेस्ट तो जगह हो नहीं सकती है। और सीन यहाँ पे यह है कि अगर जेड कारगिल या एजे ली दोनों में से कोई भी इस मैच में आती है तो इनके सबसे ज्यादा चांसेस होंगे ये मैच जीतने के, क्योंकि अगर जेड कारगिल आती है तो जेड कारगिल का पहला डब्ल्यू ऑफिशियल मैच होगा तो डब्ल्यू उनको वैसे भी नहीं हरवा सकती है। और अगर एजे ली आती है तो फिर तो भाई सबसे ज्यादा चांसेस एजे ली के हैं, क्योंकि इतने टाइम बाद वो रिटर्न करेंगे डब्ल्यू के अंदर तो हार तो वो वैसे भी नहीं सकती है। तो कुल मिलाकर अगर हम ये सरप्राइज एंट्रेंस इस मैच में जोड़ देते हैं तो इस मैच का जो विनर है वो काफी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो रहा है, क्योंकि डब्ल्यू के जो ओरिजिनली प्लान है वो बैली को वुमेन्स Royal Rumble मैच जिताने के एंड बैटिंग ओड्स और मेरी दोनों की प्रिडिक्शन भी बैली के साथ ही है कि बैली इस साल का वुमेन्स Royal Rumble मैच जीतने वाली है। बट ये जो सरप्राइज एंट्रेंस में जेड कारगिल और एजे ली का नाम निकल के आ रहा है, इसने मतलब पूरा सिनेरियो ऐसा बदल कर रख दिया, तो देखने में काफी इंटरेस्टिंग होगा कि डब्ल्यू डब्ल्यू जेड कारगिल या एजे ली को वापस लाती है तो फिर बैली को कैसे जिताती है। वरना अगर जेड कारगिल और एजे ली Royal Rumble के अंदर नहीं आती है फिर तो क्लियर विनर बैली होने वाली है कि बैली इस साल का वुमेन्स Royal Rumble जीत के इयो स्काई को चैलेंज करेंगी। एंड मेरी और बैटिंग ऑड्स की प्रिडिक्शन भी भाई उन्हीं के साथ ही है कि बैली इस साल को वुमेन्स Royal Rumble जीतेंगी। फिलहाल नेक्स्ट मैच की बात करते हैं गाइस, और ये एक ऐसा मैच है जिसकी वजह से Royal Rumble इवेंट जाना जाता है, thirty men's royal rumble match. And मेरे ख्याल से जितने भी अभी तक मेंस Royal Rumble मैच हुए उनमें सबसे ज्यादा हाइप अगर किसी मैच की है तो वो इस साल के ही मैच की है, क्योंकि इस साल नाम ही इतने बड़े बड़े सामने निकल के आ रहे हैं विनर्स को लेकर, और ना सिर्फ विनर्स को लेकर बल्कि मैच में भी इतने बड़े बड़े नाम होने वाले हैं। वैसे ज्यादा नाम तो डब्ल्यू डब्ल्यू ने अभी तक ऑफिशियल नहीं किए, बस कुछ एक नाम ही अभी तक हमको पता है जो Royal Rumble में होने वाले हैं, बाकी सारी सरप्राइज एंट्रेंस होने वाले, जो कि मेंस Royal Rumble मैच में से तो बहुत ही कम ही होता है, वरना हमेशा हमको मैच से पहले एटलीस्ट बीस नाम तो पता चल ही जाता है कि ये बीस बंदे मेंस Royal Rumble मैच में होने वाले हैं। पर उन सबके कंपेरिजन इस साल हमको बस कुछ एक नाम ही पता है जो कि मेंस Royal Rumble मैच में होने वाले, बाकी सारी सरप्राइज एंट्रेंस होने वाली है। एंड सरप्राइज एंट्रेंस में कुछ एक ऐसे नाम है जो कि हमको पॉसिबली Royal Rumble के अंदर देखने को मिल सकता है, जिसमें सबसे पहला नाम आता है हमारे sixteen time W W champion John Cena का। जॉन सीना को लेकर काफी सारे ऐसे रूमर्स है कि जॉन सीना Royal Rumble के अंदर आ सकते हैं और वहां से अपनी रेसलमेनिया फोर्टी के लिए फ्यूड सेट कर सकते हैं किसी के साथ, क्योंकि जॉन सीना Royal Rumble तो वैसे भी नहीं जीतने वाले और रेसलमेनिया के अंदर डब्ल्यू डब्ल्यू उनको कम्पीट करवाने वाली है, तो मेरे ख्याल से Royal Rumble के अंदर ही जॉन सीना अपनी फ्यूड सेट कर लेंगे किसी ना किसी के साथ, और फिर हमको रेसलमेनिया के अंदर जॉन सीना का मैच देखने को मिल जाएगा, जिसके भी अगेंस्ट डब्ल्यू डब्ल्यू उनको रखवाएगी। इसके अलावा गाइस ब्रॉक लेसनर का नाम भी रूमर्स में आ रहा है कि हो सकता है ब्रॉक लेसनर Royal Rumble के अंदर अपना रिटर्न कर ले। वैसे ही काफी मुश्किल है क्योंकि अभी अभी जो डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर स्कैंडल हुआ है ब्रॉक लेसनर और विंस मैकमैहन वाला, उसके चलते तो काफी मुश्किल है कि ब्रॉक लेसनर Royal Rumble के अंदर आए, बट स्टिल रिपोर्ट्स है कि हो सकता है हमको ब्रॉक लेसनर Royal Rumble के अंदर एज अ सरप्राइज एंट्रेंस देखने को मिल जाए। एंड इसके अलावा कुछ और नाम रूमर्स में आ रहे हैं जो कि हो सकता है हमको Royal Rumble के अंदर अपना रिटर्न करते हुए देखने को मिल जाए, जैसे कि अंड्राडे का नाम आ रहा है, जब से ए डब्ल्यू उन्होंने लीव करी है तब से ही ऐसे काफी सारे रूमर्स है कि अंड्राडे जो है वो वापस से डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी ज्वाइन कर सकते हैं और पॉसिबली Royal Rumble के अंदर अंड्राडे अपना रिटर्न कर सकते हैं। इसके अलावा काजुचिका ओकाडा का भी रिटर्न हमको देखने को मिल सकता है Royal Rumble के अंदर। और इन सबके अलावा एक बहुत बड़ा नाम जो कि पॉसिबली हमको सरप्राइज एंट्रेंस में देखने को मिल सकता है हमारे पीपल्स चैम्प the Rock का। काफी सारे ऐसे स्ट्रॉन्ग रूमर्स है कि हो सकता है कि हमको पीपल्स चैम्प the Rock भी मेंस royal rumble match के अंदर एंट्री लेते हुए देखने को मिल जाए। एंड अगर भाई ऐसा होता है ना, फिर आप भूल जाओ कि कौन royal rumble जीतेगा, कौन मेन इवेंट करेगा रेसलमेनिया, फिर तो भाई the Rock ही जीतने वाला है royal rumble. क्योंकि यार the Rock नाम ही इतना बड़ा है कि अगर वो royal rumble के अंदर एंट्री लेते हैं, royal rumble मैच में आते हैं, तो भाई बाकी सबके चांस तो आप भूल ही जाओ, फिर तो the Rock he match जीतेंगे, the Rock he main event करेंगे रेसलमेनिया। बाकी फिर भी अगर the Rock भी अगर इस मैच में नहीं आता है तो फिर भी यार इस मैच का जो विनर है वो काफी ज्यादा अनप्रिडिक्टेबल होने वाला है, क्योंकि नाम ही इतने सारे सामने निकल कर आ रहे हैं मैच जीतने के लिए। cm punk का नाम आ रहा है, ड्रू मैकेंटायर का नाम आ रहा है, कोडी रोड का नाम आ रहा है और अब लेटेस्ट गुंथर का नाम भी आ रहा है। तो मतलब इस मैच का जो विनर है वो बहुत ही ज्यादा अनप्रिडिक्टेबल होने वाला है। बट स्टिल बैटिंग ऑड्स और मेरे अकॉर्डिंग इस मैच में जो विनर है वो cm punk होने वाला है कि cm punk इस साल का royal rumble जीत के रेसलमेनिया को मेन इवेंट करेंगे। पर अगर फिर भी अगर the Rock कहीं से भी आ जाते हैं तो भाई मेरी prediction आप the Rock को रख लेना, क्योंकि अगर the Rock इस मैच में एंट्री ले रहे हैं तो समझ लो कि the Rock ही जीतने वाले हैं। और अगर the Rock नहीं आ रहा है तो फिर भाई मेरी क्या सबकी prediction cm punk की है, क्योंकि सबको पता है कि सबसे ज्यादा चांसेस cm punk के ही है। अगर the Rock नहीं आता है royal rumble में तो cm punk की वो इकलौता बंदा होने वाला जो कि royal rumble जीतेगा। हालांकि कंपटीशन बहुत टफ होने वाला, कोडी रोड और गुंथर और ड्रू मैकेंटायर बहुत ज्यादा टफ कंपटीशन देंगे cm punk को, बट स्टिल अगर the Rock इस मैच में नहीं आता है तो भाई cm punk ही जीतने वाले हैं। अब चलते गाइस शो के मेन इवेंट की तरफ, यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए fatal four way match Roman Reigns versus AJ Styles versus LA Knight versus Randy Orton. And हाँ, यही शो का मेन इवेंट होने वाला है। देखो वैसे तो royal rumble जानी जाती है मेंस royal rumble match के लिए, क्योंकि सभी मेंस royal rumble match को ही देखने आते हैं कि कौन वो बंदा होगा जो रेसलमेनिया को मेन इवेंट करेगा royal rumble जीत के। तो मतलब सारे फैंस जो वो मेंस royal rumble match के लिए सबसे ज्यादा एक्साइटेड रहते हैं। और इस साल डब्ल्यू डब्ल्यू ने एक ऐसा फैटल फोर वे मैच रख दिया जो कि मेंस royal rumble match से ज्यादा तो नहीं, बट हाँ उसके लेवल की एक्साइटमेंट जरूर दे रहा है। एंड इसी वजह से शो पे men's royal rumble match main event ना करके ये मैच मेन इवेंट कर रहा है शो को, क्योंकि यार इस मैच में सबसे ज्यादा चांसेस है कि रोमन रेंस अपनी यूनिवर्सल चैंपियनशिप हार सकते हैं, क्योंकि रोमन रेंस को अभी तक हमने एक या मैक्सिमम दो अपोनेंट के साथ मैच रेसल करते हुए देखा उनकी चैंपियनशिप के लिए। और इस मैच में रोमन रेंस पहली बार अपनी यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए तीन तीन अपोनेंट के सामने होने वाले और ये तीनों ही बहुत ही बड़े अपोनेंट है, ऐसा नहीं कि कोई इनमें से छोटा रेसलर हो, तीनों का ये अलग टोरा चलता है। तो रोमन रेंस के इस बार सबसे ज्यादा चांसेस हैं हारने के, ये बात बिल्कुल पक्की है, क्योंकि इस मैच में ऐसा नहीं है कि सामने वाले अपोनेंट को यूनिवर्सल चैंपियनशिप जीतने के लिए या न्यू यूनिवर्सल चैंपियन बनने के लिए रोमन रेंस को पिन करने की जरूरत है। इस मैच में चार रेसलर है तो कोई भी किसी को पिन करके न्यू यूनिवर्सल चैंपियन बन सकता है। तो सबसे ज्यादा खतरा तो भाई मेरे ख्याल से इसी मैच में है रोमन रेंस की चैंपियनशिप को। एंड डब्ल्यू डब्ल्यू इसको मेन इवेंट में रखवा रही है, तो I am sure W W ने इस मैच के लिए कुछ बहुत ही बड़ा सोचा होगा जो कि सारे फैंस को हो सकता है कि शौक ही कर दे। पर स्टिल अगर इस मैच के विनर की बात करी जाए तो मेरे और बैटिंग ऑड्स दोनों के अकॉर्डिंग इस मैच में जो विनर है वो रोमन रेंस होने वाले हैं। मतलब बेशक देखो रोमन रेंस के सामने तीन तीन बहुत बड़े अपोनेंट है, सबसे ज्यादा खतरा है रोमन रेंस की यूनिवर्सल चैंपियनशिप को, बट स्टिल मेरे अकॉर्डिंग तो भाई रोमन रेंस आराम से अपनी चैंपियनशिप रिटेन कर लेंगे, क्योंकि अब royal rumble के बाद रोड टू रेसलमेनिया स्टार्ट हो जाएगी और जो डब्ल्यू डब्ल्यू के ओरिजिनली प्लान है उसके अकॉर्डिंग रोमन रेंस ही यूनिवर्सल चैंपियन रहने वाला है रेसलमेनिया फोर्टी तक। तो मेरे अकॉर्डिंग तो डब्ल्यू डब्ल्यू इतनी बेवकूफ नहीं है कि वो रोमन रेंस को ऐसे मूवमेंट पर लाके हरवाए, जबकि उनके प्लान है रोमन रेंस को रेसलमेनिया फोर्टी में एज अ चैंपियन ले जाने के। तो मेरे अकॉर्डिंग तो इस मैच में जो क्लियर फेवरेट विनर होने वाले हैं वो रोमन रेंस होने वाले हैं। बस ये देखने में इंटरेस्टिंग होगा कि रोमन रेंस कैसे अपनी यूनिवर्सल चैंपियनशिप रिटेन करते हैं, क्योंकि भाई तीन तीन रेसलर है सामने। तो बेशक हमको विनर पता है कि रोमन रेंस होने वाले, बट स्टिल ये मैच बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। एंड हाँ, एक सिनेरियो मैं आपको और बता दूं कि ऐसा हो सकता है कि जब ये मैच खत्म हो जाए, रोमन रेंस अपनी चैंपियनशिप रिटेन कर लें, तो the Rock आके रोमन रेंस को कन्फ्रंट कर लें। मतलब ये कोई पक्की रिपोर्ट्स नहीं है, बस ऐसे रूमर्स है कि ऐसा डब्ल्यू डब्ल्यू दिखा सकती है और हो सकता है डब्ल्यू ने इसी वजह से इसको मेन इवेंट में भी रखा हो। तो कुछ भी बोलो भाई, Royal Rumble होने बहुत एक्साइटेड वाली है। स्पेशली ये फैटल फोर मैच तो देखने में बहुत ही मजा आने वाला है। बाकी सारे मैचेस और उनके विनर्स और सरप्राइज एंट्रेंस जो जो हमको देखने को मिल सकती है, जिन, जिनका पॉसिबल रिटर्न हो सकता है शो पे, वो मैंने आपको सारी चीज बताई दी है। तो बस अब कुछ ही घंटों में Royal Rumble होने वाली है, उसका वेट करते हैं, Royal Rumble को आराम से एंजॉय करेंगे। बाकी पूरे Royal Rumble शो की वीडियो चैनल पर आई जाएगी। फिलहाल ये वीडियो करता है खत्म। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे न्यू वीडियो के अंदर, तब तक के लिए टेक केयर।